हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का exam master चैनल में। और इस वीडियो में आप सबको मैं उनहत्तर हज़ार भर्ती का जो केस चल रहा है और आपको मैंने बताया था कि पाँच पाँच अगस्त से इस केस की लगातार कंटिन्यू सुनवाई शुरू होगी, उसी की अपडेट मैं दे रहा हूँ। थोड़ा सा लेट दे रहा हूँ, लेकिन फिर भी अब जान लीजिए कि सबसे पहली अपडेट ये है कि आज एजी साहब नहीं आए थे, लेकिन सुनवाई हुई। सुनवाई किस मुद्दे पर हुई ये जान लीजिए। हालांकि डेट लग चुकी है, कल भी इसकी सुनवाई होगी यानी 6 अगस्त को, ठीक है। तो अधिवक्ता जो थे चंद्रा साहब, वो कटाफ पर आज जो है बहस किए। उसके बाद जो है प्रशांत चंद्रा जी, उन्होंने एक फैक्ट रखा भारांक का मुद्दा। आज शिक्षा मित्रों के भारांक पर काफ़ी चर्चा हुई। 90 और 97 यानी साठ पैंसठ वाला जो कटाफ है उसकी आज बहुत कम बातें हुई थी, ठीक है। सुनवाई काफ़ी देर तक चली और उसमें जो है एजी साहब नहीं थे तो फिर जो है जो थे वही सुन रहे थे, ठीक है। तो ज़्यादातर जो भी है अशोक चंद्रा ही बहस किए भारांक मुद्दे पर, और छः तारीख को भी इसकी बहस जारी रखेगी। अब देखना यह है कि एजी साहब कल बैठते हैं या नहीं, क्योंकि विदाउट एजी साहब के बैठे ये मामला क्लियर नहीं होगा, ना फैसला आएगा। तो फैसले के लिए अभी भी बच्चों को आज से पहले जो मैंने अपडेट दी थी वही बात दोहराना चाहूँगा कि इंतज़ार कब तक और कितना और क्या फैसला आएगा ये एक रहस्य है। देखते हैं कब पर्दा उठता है। लेकिन गाइस, हम यहाँ से यही कहेंगे कि आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। अब इस मामले की लगातार सुनवाई शुरू हो गई है, तो इसी वीक में कोई कंक्लूज़न आ सकता है, कोई निष्कर्ष इसी सप्ताह में आ सकता है, आपको देखने को मिल सकता है। तो धैर्य बनाए रखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल। हम आपके साथ हैं। All the best, thank you so much. अब देखते हैं कल क्या होता है, ठीक है, बने रहें।